हेलो फ्रेंड्स, आज हम हैं जयपुर महानगर की Ajmer road की लोकेशन पे और ये जो प्रोजेक्ट आज हम बात करने वाले हैं जेडी अप्रूव्ड और रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है। प्रोजेक्ट का नाम thesapphirepark है। बात करूँ मैं इसके एंट्रेंस की तो सामने 200 फीट के रोड के ऊपर ये प्रोजेक्ट है। ये प्रपोज 200 फीट सेक्टर रोड जो है ये सीधा ईस्ट में जो गोपालपुरा बाईपास है वहाँ से सीधा रिंग रोड को कनेक्ट कर रहा है। और सामने आप जो ट्रैफिक देख रहे हैं यहाँ पे, ये jaisinghpura 200 फीट हाईवे है जो कि Ajmer Highway की भांकरोटा लोकेशन और मुहाना मंडी सांगानेर के 250 फीट जो सेज रोड है उसको कनेक्ट कर रहा है। तो तुरंत बना के रहने लायक ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है। gatedsociety है और आसपास की जो सराउंडिंग लोकेशंस हैं मैं आपको बताऊं बहुत ही प्रीमियम लोकेशन है। और प्राइस वाइज मैं आपकी बात करूं तो लगभग इस आसपास की जो लोकेशन है वहाँ पे लगभग वन सी आर से अबोव की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे हैं। तो आज जो हम प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं वो thesapphirepark gatedsociety है। फ्रेंड्स, बात करें इस प्रोजेक्ट का जो Distance है Ajmer road से तो लगभग 800 मीटर का Distance है, जो कि बहुत ही कम Distance मैं कहूँगा है। और सामने, सामने जो वो jaisinghpura 200 फीट रोड है उसका Distance मैं, अ, कह सकता हूँ लगभग 100 मीटर भी नहीं है, जो आप वो वहाँ पे ट्रैफिक बहता हुआ देख रहे हैं। सामने चारों तरफ इसके सराउंडिंग में हाई राइजेस हैं और रिंग रोड भी यहाँ से लगभग एक सवा किलोमीटर पे रिंग रोड है। तो आइए बात कर लेते हैं हम इस प्रोजेक्ट की। gatedsociety रहने वाली है पूरी, जेडी अप्रूव्ड है, सभी लीडिंग बैंक्स जो हैं उनसे लोनेबल प्रॉपर्टी है। एंट्रेंस गेट पे यहाँ पे आपका गार्ड रूम फैसिलिटी यहाँ पे दी गई है। तो एंट्रेंस यहाँ से आप एंट्रेंस कर सकते हैं और यहाँ से आप एग्ज़िट कर सकते हैं। लगभग चारों तरफ से मैं कहूँ तो बाउंड्री पैक सिक्योर्ड ये gatedsociety रहने वाली है। टाइल्स की इसमें रोडें हैं और साइड जो पाथवे है, साइड वाक में बोलूँ उसको, तो आपको वहाँ पे भी हरे भरे पेड़ पौधे यहाँ पे लगाए गए हैं।
बात करें पानी की तो ओवरहेड वाटर टैंक है और अंडरग्राउंड वाटर टैंक है। गेट पे सिक्योरिटी चेक के साथ साथ यहाँ पे बूम बैरियर्स भी रहने वाला है और एंट्रेंस के साथ ही आपकी इस gatedsociety में जो आपके विजिटर्स हैं वो यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। जिस तरह से आप ये सामने हाई राइजेस और देख रहे हैं तो बिल्कुल आबादी क्षेत्र के बिल्कुल बीचों बीच ये पूरा प्रोजेक्ट है। इस तरह से डेली नीड्स के लिए आपको शॉपिंग सेंटर यहाँ gatedsociety के अंदर ही अवेलेबल है। साथ ही साथ गार्डन एरिया और किड्स प्ले एरिया भी यहाँ पे प्लान है। यहाँ पे ये गजीबो और सिटिंग अरेंजमेंट किया गया है पार्क में। यहाँ पार्क में यहाँ से एंट्रेंस है और वॉकवे इवनिंग और मॉर्निंग वॉक के लिए वॉकवे भी यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। ये जो है ये अंडरग्राउंड वाटर टैंक है। तो लगभग हर तरह की सुविधाएँ आपको इस gatedsociety में मिलने वाली हैं, जो कि बहुत ही अच्छी कनेक्टिंग, मैं कहूँ तो कनेक्टिंग, कनेक्टिविटी के साथ में ये पूरा gatedsociety में आप आज ही मकान बना के रह सकते हैं। और बाद मैं आपको बताता हूँ, सामने जो आपको हाई राइज बिल्डिंग दिख रहे हैं, थोड़ा सा फोग है, वो Ajmer Highway की स्काई 25 है। तो मैंने जैसा आपको बताया लगभग 700 से 800 मीटर ही डिस्टेंस है भाकरोटा रेड लाइट से। बहुत ही कम लिमिटेड इसके अंदर अब Plots बाकी रह गए हैं। तो अगर आप रेडी टू शिफ्ट ऐसी लोकेशन सर्च कर रहे हैं Ajmer road मानसरोवर के आसपास की लोकेशन पे, तो ये एक बहुत ही सूटेबल आपके लिए एक gatedsociety रहने वाली है। मेन अट्रैक्शन की मैं बात करूँ तो जैसा मैं आपको बता चुका हूँ फ्रेंड्स, 200 फीट से इसका, इस gatedsociety का जो एंट्रेंस है वो 200 फीट से है। रनिंग 200 feet jaisinghpura मात्र 100 मीटर पे है और Ajmer Highway का डिस्टेंस 700 से 800 मीटर है। तो बहुत ही अच्छी टाउनशिप है जहां आप तुरंत मकान बना के रह सकते हैं, अपना ड्रीम हाउस यहाँ पे विला प्लान कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, जल्दी से हमारे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स हैं उसमें हमारे नंबर दिए गए हैं, हमारे टीम को आप कॉल कीजिए और विज़िट विद फैमिली आप प्लान कर सकते हैं यहाँ पे। और अगर फर्स्ट टाइम आप हमारे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो मेक श्योर आप उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज़ हम ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे नए नए जो प्रोजेक्ट्स हैं, जेडीए अप्रूव्ड gatedsociety हैं, उनकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचाते हैं। Thank you so much friends, मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। Till then take care, bye bye.